हेलो दोस्तों, उपस्थित हूँ एक नया वीडियो लेकर। आज मैं आपको atm pin और upi pin क्या है इसके बारे में बताने वाला हूँ। atm pin और upi pin दोनों ही ट्रांजैक्शन पिन है, अर्थात अगर आप कहीं पैसे ट्रांसफ़र या विड्रॉ करते हैं तो आप बिना पिन के इन सारी बैंकिंग गतिविधि को आप अंजाम नहीं दे सकते हैं। तो आइए हम सबसे पहले थोड़ा सा atm pin के बारे में जानकारी देते हैं, उसके बाद मैं आपको upi pin के बारे में जानकारी दे दूंगा। ये atm pin तभी मिलता है जब आपके पास एक ATM हो, अर्थात अगर आप कहीं भी किसी भी बैंक में जा कर के आप नए अकाउंट खुलवाते हैं तो आप एक ATM फॉर्म भी भरते हैं अपने ATM के लिए, या नहीं तो अगर आपका ATM क्षतिग्रस्त हो गया है या कहीं गुम हो चुका है तो अगर आप नया ATM मंगवाते हैं तो ये आपको पिन जनरेट करना पड़ता है। जब हम नए ATM के लिए अप्लाई करते थे पहले तो बैंक के द्वारा ही atm pin भेजा जाता था, लेकिन अब इसे बदल दिया गया है। अर्थात अगर आप नए ATM के लिए अप्लाई करते हैं तो जब आप ATM आपके पास आ जाता है तो आपको ये पिन खुद जनरेट करना होता है। ये तो चाहे तो आप अपने मोबाइल फ़ोन से जनरेट कीजिए या किसी ATM मशीन से। atm pin चार अंकों का होता है। इसका उपयोग आप ATM मशीन से पैसा निकालते वक्त, पैसा डालते वक्त एवं अगर आप कहीं भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं तो इसका यूज होता है। तो ये ATM से संबंधित कुछ जानकारी थी। अब हम आपको UPI pin के बारे में थोड़ा संक्षेप में जानकारी देते हैं। UPI pin, अगर आप कोई भी UPI पेमेंट ऐप जैसे कि फ़ोनपे, गूगल पे, paytm जो भी है, इसमें UPI pin का यूज होता है। इस UPI pin से आप कैश में विड्रॉ नहीं कर सकते हैं, अर्थात कहीं भी आप पैसे नहीं निकाल सकते हैं। ये atm pin से बिल्कुल भिन्न होता है। इसका उपयोग सिर्फ आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए कर सकते हैं। UPI pin कम से कम चार अंकों का और अधिक से अधिक छः अंकों का होता है। यह तब जनरेट करना पड़ता है इसको जब आप कोई भी UPI pin, UPI payment application आप यूज़ करते हैं। अगर आप तीन बार upi pin गलत डालते हैं तो आपका एप्लीकेशन 24 घंटे के लिए जो ट्रांजैक्शन करने का लिमिटेशन है उसको ब्लॉक हो जाता है, अर्थात आप 24 घंटे तक कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे। तो यही जानकारी थी atm pin और upi pin के बारे में, जिसे मैंने संक्षेप में बताया है, और आशा करता हूं कि आप इसे बखूबी समझ गए होंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।